आज हम जानेंगे कि internet कैसे चलता है, मतलब कैसे ये चलकर एक देश से दूसरे देश जाता है, कैसे ये आपके शहर या घर तक आता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि भारत में internet कैसे पहुंचता है और आपका internet service provider आप तक कैसे internet पहुंचाता है। ये वीडियो बहुत ही रोचक होगा, इसलिए कुछ भी मिस मत करिएगा और प्लीज़ फ़ोन को हाथ में थामे रखिएगा। और यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ये तो आपको पता होगा कि आपके मोबाइल में मोबाइल डाटा ऑन करने से internet चलने लगता है, लेकिन आपके मोबाइल में जिस टावर से सिग्नल आता है उस टावर को सिग्नल कहाँ से मिलता है? ऐसा नहीं है कि ये टावर आकाश या बादल से सिग्नल लेता है। यहाँ पर कुछ अंडरग्राउंड और कुछ अंडर सी केबल का केस है। नेट कैसे चलता है इसके बारे में आपको थोड़ा सा बेसिक ज्ञान दे देता हूँ। दुनिया में बहुत सारे डाटा सेंटर है, जैसे गूगल डाटा सेंटर, जहाँ के सर्वर में बहुत जानकारी स्टोर रहती है। मान लेते हैं आपने कोई वीडियो देखने के लिए यूट्यूब खोला और वीडियो पर क्लिक किया, वो वीडियो गूगल डाटा सेंटर में सर्वर पर सेव था और सर्वर ने उस वीडियो को समुद्र में बिछाए गए ऑप्टिकल फाइबर केबल द्वारा आपके पास के मोबाइल टावर में भेजा और टावर ने इस वीडियो को आपके मोबाइल में विद्युत चुम्बकीय तरंगों यानी कि सिग्नल के रूप में भेजा। इसके बाद आपका वीडियो प्ले होने लगता है। ये डाटा सेंटर इन केबलों के द्वारा सिग्नल भेजते हैं। ये केबल कहीं ना कहीं आपके एरिया के मोबाइल टावर से जुड़े होते हैं। यहाँ पर मानचित्र आपकी समझने के लिए दिया गया है ताकि आपको समझने में आसानी हो कि किस तरह एक देश दूसरे देश internet के द्वारा जुड़े रहते हैं। इसे अच्छे से समझने के लिए पहले आपको समुद्री केबलों के बारे में जानना होगा, जिनके द्वारा सारी दुनिया में internet तेज गति से जाता है। अब हम बात करेंगे सबमरीन कम्युनिकेशन केबल क्या होते हैं। ये विशेष तरह की ऑप्टिकल फाइबर संचार केबल होते हैं। इस तरह के केबल संचार या कम्युनिकेशन के लिए समुद्र में बिछाए जाते हैं, जिससे दो या दो से अधिक देशों के बीच संपर्क बना रहे। इन्हीं केबल्स के द्वारा दुनिया का निन्यानवे परसेंट internet ट्रैफिक आता है और बाकी एक परसेंट सैटेलाइट internet से आता है। इन केबलों में भौतिक के ऑप्टिकल फाइबर टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है। इनमें डाटा ट्रांसफर की स्पीड टेरा बिट्स पर सेकंड में होती है, जबकि वर्ष अठारह सौ छियासठ में यह स्पीड छह से आठ वर्ड्स पर मिनट थी और वर्ष दो हज़ार उन्नीस में रिकॉर्ड ट्रांसफर स्पीड छब्बीस पॉइंट दो टेरा बिट्स पर सेकंड प्राप्त कर ली गई। मतलब इतनी स्पीड से एक जी बी की तीन हज़ार दो सौ पचास मूवी एक सेकंड में डाउनलोड हो जाएगी।
महासागर में संसार के सभी महाद्वीप internet के लिए ऑप्टिकल फाइबर केबल पर निर्भर है, जो समुद्र के अंदर से एक देश को दूसरे देश से जोड़ते हैं। मतलब ज़्यादातर internet ट्रैफिक इन्हीं केबल से आता है और बहुत कम ट्रैफिक सैटेलाइट internet से आता है। आज भी बहुत से लोगों को ये पता नहीं है कि आपके मोबाइल में चलने वाले internet का आधार मतलब बैकबोन ये ऑप्टिकल फाइबर केबल ही है, जो समुद्र के अंदर सबमरीन केबल के रूप में उपयोग होते हैं। सी एन एन की रिपोर्ट के अनुसार समुद्र में तीन सौ अस्सी ऑप्टिकल फाइबर केबल्स हैं, जिनकी लंबाई एक पॉइंट दो मिलियन किलोमीटर्स मतलब बारह लाख किलोमीटर है। पहले आप ये सबमरीन कम्युनिकेशन केबल मैप देखिए और देखिए ये कैसे पूरी दुनिया में फैला हुआ है। अब नीचे का मैप देखिए, जिसमें भारत के पांच शहर मुंबई, कोचीन, त्रिवेंद्रम, तूतीकोरिन और चेन्नई इस तरह इन केबल्स के द्वारा दूसरे देशों से जुड़े हैं। मैप में आपको जो रंग दिख रहे हैं वो केबल हैं। इन केबल्स को बिछाने की जिम्मेदारी बहुत सारी कंपनियां लेती हैं, क्योंकि सबमरीन कम्युनिकेशन केबल ये समुद्र के द्वारा पूरे संसार को जोड़ती है, तो खर्चा भी ज़्यादा होता है। और इन केबल कंपनियों में गूगल, फेसबुक और अमेजन जैसी कंपनियों ने पैसा लगा रखा है। अब हम जानेंगे कि इन केबल्स से जो नेटवर्क बना, मतलब समुद्र में केबल बिछाया गया, फिर वो आपके देश में आया, फिर शहर और फिर आपके घर में आया, इस तरह से ये एक नेटवर्क बन गया। अब इस नेटवर्क को अच्छी तरह से समझने के लिए हम इसे तीन भागों में बांट सकते हैं। इस नेटवर्क को internet service provider मतलब I S P भी कहते हैं, क्योंकि देश के अंदर नेटवर्क को फैलाने का काम यही I S P ही करते हैं। फर्स्ट टीयर I S P, पूरी दुनिया में internet का आधार यही होते हैं। इसमें जो internet service provider होता है उसके पास सारी दुनिया का internet एक्सेस होता है। इसे आप नेशनल हाईवे भी कह सकते हैं, जो पूरी दुनिया के देशों को internet के द्वारा जोड़ते हैं। इसमें वो सारी कंपनियां आती हैं जिसके पास ग्लोबल नेटवर्क होता है। ये टीयर टू को फीस के बदले में अपना नेटवर्क यूज करने के लिए देते हैं। टीयर टू I S P, इसमें वो सारी कंपनियां या internet service provider आते हैं जो रीजनल या क्षेत्रीय नेटवर्क की सुविधा टीयर थ्री को कुछ फीस के बदले में देते हैं। ये टीयर वन या टीयर टू से जुड़कर टीयर थ्री को internet network यूज करने के लिए देते हैं। जैसे स्टेट हाईवे नेशनल हाईवे से जुड़कर शहरों को जोड़ता है, इसी तरह आप इसे स्टेट हाईवे मतलब राज्य राजमार्ग कह सकते हैं, जैसे Jio, Airtel, B S N L, Vodafone. Tier three I S P, इसमें वो internet service provider आते हैं जो अंतिम उपभोक्ता या ग्राहकों को सीधे internet से जोड़ते हैं। ये टीयर टू से बैंडविड्थ खरीद कर देश के नागरिकों को देते हैं। कोई भी ब्रॉडबैंड कंपनी जैसे Jio fibre, Tikona, Airtel broadband, Hathway, आसान भाषा में आप इसे शहर की गली कह सकते हैं। अब हम बात करेंगे भारत में internet कैसे चलता है, अन्य देशों के साथ भारत कैसे जुड़ा हुआ है। ऊपर के मैप में आप देख सकते हैं कि भारत में बाकी दुनिया से internet traffic Mumbai, Cochin, Trivandrum, Tuticorin और चेन्नई के जरिए आता है और इसी रास्ते से भारत से बाहर जाता है। मैप में आपको रंग बिरंगे सबमरीन केबल दिख रहे होंगे। ये किसी देश में बंदरगाह शहरों द्वारा प्रवेश करते हैं और जहाँ पर ये केबल्स जमीन से जुड़े रहते हैं, जो केबल लैंडिंग स्टेशन कहलाता है। चलिए मैं आपको इन स्टेशन के बारे में बता देता हूँ। भारत में कुल पंद्रह लैंडिंग स्टेशन है जो मुंबई, कोचीन, त्रिवेंद्रम, तूतीकोरिन और चेन्नई में। टाटा कम्युनिकेशन के पास पांच लैंडिंग स्टेशन है, जिसमें से तीन मुंबई, एक चेन्नई और एक कोचीन में। रिलायंस ग्लोबल कॉम के पास एक लैंडिंग स्टेशन है जो मुंबई में है। भारतीय एयरटेल के पास तीन लैंडिंग स्टेशन है, इसमें से दो चेन्नई में और एक मुंबई में। सिफी टेक्नोलॉजीज के पास एक लैंडिंग स्टेशन है जो मुंबई में। वोडाफोन के पास एक लैंडिंग स्टेशन है जो मुंबई में। बी एस एन एल के पास तूतीकोरिन में एक लैंडिंग स्टेशन है जो श्रीलंका और भारत को जोड़ता है। कुछ प्रमुख सबमरीन केबल्स जो भारत से होकर गुजरते हैं। पहला है टाटा टीजीएन टाटा इंडिका। केबल लंबाई तीन हजार एक सौ पचहत्तर किलोमीटर चेन्नई और सिंगापुर के बीच में है। ये केबल टाटा कम्युनिकेशन द्वारा बिछाई गई है। दूसरा है भारत लंका केबल सिस्टम। केबल की लंबाई तीन सौ पच्चीस किलोमीटर है। ये तमिलनाडु के तूतीकोरिन से श्रीलंका के बीच कोलंबो तक फैला हुआ है। ये सिस्टम बी एस एन एल और श्रीलंका टेलीकॉम के अंतर्गत आता है। तीसरा है one to one cable network. इसमें केबल की लंबाई तीन हज़ार दो सौ किलोमीटर है। लैंडिंग स्टेशन चेन्नई और सिंगापुर के बीच में। ये केबल भारतीय एयरटेल द्वारा बिछाई गई। चौथा है C M E W E three, South East Asia Middle East Western Europe. इस केबल की लंबाई उनतालीस हजार किलोमीटर है। ये केबल संसार के उनतालीस लैंडिंग स्टेशन को जोड़ता है। ये पश्चिमी यूरोप के देश बेल्जियम से होकर मिडिल ईस्ट और साउथ ईस्ट एशिया तक फैला है। ये नॉर्थ में दक्षिण कोरिया तक और दक्षिण में ऑस्ट्रेलिया तक जाता है और ये भारत में सबसे पहले मुंबई को छूता है और फिर मुंबई से कोचीन और कोचीन से बाकी एशियाई देशों को जोड़ता है। पांचवा है C M E W E four. इसमें केबल की लंबाई बीस हजार किलोमीटर है। इसके रास्ते में सोलह लैंडिंग स्टेशन आते हैं। इसमें भारत में स्टेशन मुंबई और चेन्नई है। ये फ्रांस से शुरू होकर बांग्लादेश और सिंगापुर तक जाता है। छठा है SAFE, South Africa Far East cable. इसमें केबल की लंबाई तेरह हजार पाँच सौ किलोमीटर है। इसमें छह लैंडिंग स्टेशन आते हैं, जिसमें भारत का कोचिन भी है। ये साउथ अफ्रीका से शुरू होकर मलेशिया तक जाता है। सातवां है flag Europe Asia यहाँ फ्लैग का पूरा नाम है fibre optic link around the globe. Cable की लंबाई है अट्ठाईस हज़ार किलोमीटर। वर्ष दो हज़ार चार में रिलायंस ग्रुप ने इसे खरीद लिया था। ये केबल यूके यूनाइटेड किंगडम से शुरू होकर मिस्र के स्वेज नहर से होकर मुंबई और जापान तक जाती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।